आज मैं आपको दिखाऊंगा आप कैसे अपने PC वीडियो, मूवेज, म्यूजिक सबको अपने मूबाइल में कैसे देख सकते हैं बीना किसी वायर के कभी-कभी आपके मूबाइल में ज़्यादा स्पेज नहीं रहता है तो आप आपको अपने OTG पेंडाइल में मूवी डालके उसे देखना पड़ता है लेकिन आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे वायर लेस के थ्रू आप मूवी, सौंग्स देख सकते हैं, सून सकते हैं तो चलिए शूरू करते हैं, इसके लिए पहले आपको प्लेश्टोर में जाना होगा, प्लेश्टोर में जाने के बाद आपको यहां पे सार्च करना होगा, ES File Explorer, आप देख सकते हैं, यहां पे ES File Explorer, फाइल मैनेजर, अगर आपके पास यह अल्रेडी है, तो ठीक है, जास्ट इसे उपेन कीजिए लेफ साइड में आप यहां पे देख सकते हैं, नेटवर्क, LAN, क्लाउड, FTP, Android, TV, Bluetooth, रिमोट मैनेजर, नेट मैनेजर, बहुत सारे ओफ्शन है, ओके अब आपको, आपके मोबाइल में, Wi-Fi स्टार्ट करना होगा, हस्पोट, Wi-Fi हस्पोट को on करना होगा, मैं यहां पे हस्पोट को on कर देथा हूँ, किनको यह काम करेगा, आपके Wi-Fi के through, आप यहां पे देख सकते हैं, इसके लिए आपके मोबाइल में, नेट को on रगना जोरी नहीं है, आप नेट बंद करके भी इसे कर सकते हैं, चलिए, कनेक्टेट तो हो गया यहां पे, के बाद आपको इसके उपर, ओपे नेट वाक सेरिंग सेंटर में जाना होगा, ओपे नेट वाक यां सेरिंग सेंटर लेफ साइब में आप यहां पर देख सकते हैं, चेंज अडेप्टर सेटिंग, चेंज एडवान सेरिंग सेटिंग, आपको जाना होगा, चेंज एडवान सेरिंग सेटिंग, ओके, यहां पर आप देख सकते हैं, क्या-क्या ओप्शन है, आपको टान और नेटर्क डिस्क्र इसे on करना होगा, turn on file and printer sharing on करना होगा, allow windows to manage home group connection on करना होगा उसके बाद guest and public में भी सब कुछ आपको on करना होगा, turn on network discovery, turn on file and printer sharing all networks के अंदर, turn on sharing so anyone with network access can read, use 120 bit encryption sharing, turn on password protection sharing ओके, उसके बाद इसे आपको close कर देना होगा, ठीके, अब आपको search करना होगा, cmd comment prompt, यहापे आपको लिखना होगा, आपका IP address, यहापे आपको देखना होगा, आपका IP address क्या है इसके लिए आपको type करना होगा, IP config देखिए, यहापे मेरा IP address हो कर रहा है, 192.168.43.202 ओके, तो मैं इसे minimize कर देता हूँ, ठीके, अब आपके mobile में आपको देखना होगा, यह file manager में जाना होगा, इसके बाद यहापे आपको click करना होगा land के अंदर, land के अंदर आपको search करना होगा, scan देखिए, यहापे desktop हो कर रहा है, desktop क्या है, यह मेरा computer का नाम है, आप कैसे आपके computer का नाम देख सकते हैं, इसके लिए आपको जाना होगा, इस PC के उपर right click करना होगा, उसके बाद properties, इसके बाद आपको जाना होगा, advanced system setting, यहापे आप देख सकते हैं, computer name, देखिए, full computer name यहापे सो कर रहा है, desktop, इसलिए, मेरे mobile में भी desktop ही सो कर रहा है, ओके, तो मैं desktop पे उपर click कर देथा हूँ, देखिए, यहापे connection to SMB IP address हो कर रहा है, 192.168.43.202, यहापे आप देख सकते हैं, मेरा IP address 192.168.43.202, ठेके, IP address तो सेम ही है, तो यह मेरा ही IP address है, उसके बाद आपको connect करना होगा, username और password डल के, यूजर्नेम आपका क्या होगा, username आपका, जैसे कि आप देख सकते हैं, यहापे C user उसके बाद है देव, यानि username मेरा है देव, आपका भी username जो होगा, आप वही username के अंदर डाल दीजिए, ठेके, password क्या होगा, password आपके username का जो password है, वही आपका password होगा यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे username और password डाल देता हूँ, आप यहाँ पे remember password भी कर सकते हैं, इसमें click कर देने से आपका password भी remember रहेगा, जब भी आप इसे click करेंगा, automatically खुल जाएगा, आपको बार बार username password डालना नहीं होगा, ओके, तो मैं यहाँ पे okay कर देता हूँ, देखिए, यहाँ पे user स्वाकर रहा है, user के अंदर जो कुछ है मैं यहाँ पे देख सकता हूँ, user, Dev, Dev के बाद मैं desktop में जाता हूँ, desktop, desktop में आप देख सकते हैं क्या क्या है, यहाँ पे ice video, यहाँ भी है ice video, और कुछ जैसे की नीच में नीचे जाता हूँ में front, front कहाँ पे है, आप देख सकते हैं यहाँ पे fonts हो कर रहा है, यह है front, इसे भी मैं यहाँ पे play कर सकता हूँ, देखिए play करने जाता हूँ मैं, video, MX player से ही मैं इसे पे कर देता हूँ, अब कर दो कर दो कर रहा हूँ, आपको शो कर रहा हूँ, यह तो गया, डिस्टॉप के आंदा जो कुछे, डॉक्मेंट के आंदा जो कुछे आपको सो कर रहा है है, यहाँ पे, आप इसे use कर सकते हैं, mobile के through, लेकिन अगर अब अपने drive को यूज करना चाते हैं, तो आपको क्या करना होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं, श्रिप user के पास, dollar का sign नहीं है, क्योंकि user already share हो चुका है, लेकिन उसके बाद, I, A, G, F, E, S, D, उसके पास ही dollar का sign है, क्योंकि यह अभी तक share नहीं हुआ है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, songs drive, इसको मैं share करना चाता हूँ, songs drive के अंदर आपका कुछ movie है, या document है, आप उसे use करना चाते हैं, आपके mobile में, तो चलिए, मैं आपको share करना दिखा देता हूँ, इसके उपर आपको right click करके properties में चाना होगा, उसके बाद, sharing, advanced sharing, share this folder, ठीके, share this folder करने से आपका share हो जाएगा, लेकिन अगर आप full sharing करना चाते हैं, यानि आप इसे control भी करना चाते हैं, delete भी करना चाते हैं, folder के अंदर जो कुछे, तब आपको करना होगा, अगर आप पार्मिसान के अंदर जाना होगा, full control में click काना होगा, अभी तो read में check mark है, अगर आप full control कर देंगे तो आप mobile से भी, आपके dye में जो कुछे delete कर सकते हैं, modify कर सकते हैं, okay, तो मैं यहापे full control कर देता हूँ, full control, apply, okay, close, आप देख सकते हैं यहापे sharing का icons हो कर रहा है, तो sharing यहापे हो गया है, इसका नाम है G, songs G, तो G अभी भी एही पे dollar का sign दिखा रहा है, तो आपको refresh करना होगा, देखिए, अब G, G के पास जो dollar का sign था अभी नहीं है, तो G में आप click करता हूँ, देखिए, जी के अंदर क्या क्या है, आप इसे भी देख सकते हैं यहापे, audio song, audio song, others, others, program file, program file, video songs, YouTube, video songs, YouTube, तो मैं YouTube में जाता हूँ, YouTube के अंदर जो कुछ है यहापे आप देख सकते हैं, जैसे के आप देख सकते हैं, यहाप देख सकते हैं, यहापे, यहापे, कोफार भी है यहापे YouTube के खोवर, तो मैं इसे ओपन करता हूँ, cover.png, आप देख सकते हैं आप एक वीडियो के अंदर में जाता हूं वीडियो के अंदर में कुछ प्ले कार कर आपको दिखाता हूं जाज कि Inktex Fitrius Unboxing नहीं किया था उसका वीडियो आपको प्ले कार कर दिखाता हूं यह तो फूल एजड़ी है फिर भी इसे आप देख सकते हैं बीना कोई छांजाट के बीना कोई बाफ़ारिं के अज में इस तब फिट्रीज बैन को तो इसके लिए आपको आपका इंटरेट ओं करना जोरुए नहीं है तो मैं यहां पर देख तो मैंने इंटरेट को और किया है या नहीं मैंने तो यहां पर इंटरेट को और कर दिया था तो मैं यहां पर इंटरेट को आप कर देता हूं इंटरेट को मैंने आप कर दिया तो फिर भी यह काम कर रहा है या नहीं तो देखना होगा वीडियोस में जाता हूं उसके बाद मैं यहां पर रिप्रेस कर देता हूं कुछ कुछ और वीडियो में यहां पर प्ले करते हूं जैसे कि हाउ टू मीर और यूर स्क्रेंग कि देखें कि नेट तो यहां पर आफ यह आप देख सकते हैं मुबाइल डेटा ओफ है कि अध्या कर सकते हैं मुबाइल पर ठीक है कि इस तरह आप आपका और भी ड्राइब श्यार कर सकते हैं जैसे यहां पर जाके राइट क्लिक करके पुपर इसमें जाके आपको श्यार करना होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज प्लीज इसे लाइक किजिए और मेरे वीडियो की आपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए थैंक्स पर वाचिंग